1966 की वो MURDER MYSTERY याद है आपको? गुत्थी सुलझाते हुए हीरो को विलेन समझ लेती है हीरोइन। ब्लॉकबस्टर थी ये फिल्म 7.5 RATING वाली। 1966 की वो मर्डर स्टोरी। जी हाँ, इन दिनों ऑडियंस पर सस्पेंस थ्रिलर, क्राइम ड्रामा और MURDER MYSTERY का क्रेज बढ़ गया है। MURDER MYSTERY पसंद करने वाली ऑडियंस के लिए हम एक ऐसी फिल्म लेकर आए हैं जो साल 1966 में रिलीज हुई और बॉलीवुड की टॉप 25 ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से शामिल है इस हिट लिस्ट में। इसकी आईएमडीबी RATING भी 7.5 है। इस MURDER MYSTERY की शुरुआत एक लड़की से होती है जो बेढंगे तरीके से पहाड़ों पर ड्राइव करते हुए एक होटल में जाती है, फिर थर्ड फ्लोर से गिरकर उसकी मौत हो जाती है। लोगों को लगता है कि उसने सुसाइड किया है, लेकिन लड़की की बहन सुनीता को विश्वास नहीं होता। वो बहन की मौत की वजह का पता लगाने के लिए होटल और वहां काम करने वालों से एक अजनबी की तरह बातचीत करती है, वहीं रहती है। इसी बीच उसकी दोस्ती होटल में ड्रम बजाने वाले रॉकी से हो जाती है। मुलाकात। फिल्म में सुनीता का किरदार आशा पारेख ने, जबकि रॉकी के रोल का किरदार जो है शम्मी कपूर ने निभाया। सुनीता जिस कातिल की तलाश में होती है उसे पकड़ने के लिए वह गुपचुप तरीके से काम करती है। वहीं रॉकी भी कातिल का पता लगाने के लिए जाल बिछाता है, लेकिन सुनीता को रॉकी पर भी शक होने लगता है। सुनीता बहन की मौत के तार जोड़ना शुरू करती है जो रॉकी से जुड़े होते हैं। सुनीता भी काफी कंफ्यूज लगती है। ऑडियंस को भी नहीं समझ में आता हुजूर की कत्ल हुआ या मर्डर। बीच-बीच में प्रेम चोपड़ा के किरदार रमेश पर भी शक किया जाता है, लेकिन उसका सुनीता की बहन की मौत से कोई कनेक्शन नजर नहीं आता। रमेश पहले सुनीता की बहन से सगाई करता है, लेकिन उसकी मौत के बाद सुनीता से शादी करना चाहता है। फिल्म का नाम, फिल्म का नाम क्या था अब तक तो आप भी समझ गए होंगे। जी हाँ, फिल्म का नाम था तीसरी मंजिल। इसका क्लाइमैक्स काफी इंटरेस्टिंग है। विलन कौन निकलता है ये जानने के लिए तो आपको फिल्म ही देखना पड़ेगा। यह साल 1966 की ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक थी। तीसरी मंजिल को देवानंद के भाई विजय आनंद ने डायरेक्ट किया था। इसके प्रोड्यूसर आमिर खान के पापा नासिर हुसैन थे। फिल्म में शम्मी कपूर, आशा पारेख के अलावा हेलेन, प्रेमनाथ, राज मेहरा जैसे उस दौर के प्रतिभाशाली और बड़े कलाकार थे। इस फिल्म का जो गीत था वो सुपर डुपर हिट हुआ था। चाहे आजा आजा मैं हूँ प्यार तेरा या फिर ओ मेरे सोना रे सोना रे सोना, और भी इस फिल्म के सारे ही जो गीत थे वो लोगों, लोगों की जबान पर आज भी चढ़े हुए हैं। चाहे वो गीत हो दीवाना मुझसा नहीं इस अंबर के नीचे, आगे है कातिल मेरा और है मैं पीछे पीछे। जी हाँ, तो हम भी आपके पीछे पीछे हैं। हमारे सभी व्यूअर्स से अब मैं लेना चाहूँगी अनुमति। बॉलीवुड में आज के लिए इतना ही। फिर मिलूंगी जल्द ही बॉलीवुड की कोई नई कहानी या दिलचस्प किस्सा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।